फ्रेंड्स, मैं हूं रवि कुमार, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Kushinagar Education में। जैसा कि आप लोग थंबनेल में पढ़े होंगे कि महात्मा गांधी के बारे में जीवनी यानी कि ब्रीफ इंट्रोडक्शन महात्मा गांधी के बारे में, तो हम लोग जानेंगे महात्मा गांधी गांधी के बारे में ब्रीफ इंट्रोडक्शन क्या है। तो आप लोग ऑडियो क्लास तक बने रहिए, जिससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि महात्मा गांधी के मतलब इंट्रोडक्शन क्या है और इनसे रिलेटेड जो मतलब भारत देश के लिए जो हम लोगों के अपनी मातृभूमि के लिए जो काम किया था वो कौन-कौन से काम किए थे। सारे तो कहें तो बहुत कम पड़ जाएगा, ठीक है, बहुत टाइम लगेगा, लेकिन इसमें से जो इम्पोर्टेंट है वो आप लोगों को बता देंगे, ठीक। तो इसके बारे में आप लोग जानने के लिए ऑडियो क्लास तक बने रहिए। आप लोग जानते हैं कि महात्मा गांधी एक नेक इंसान थे, तो इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है। इनका जन्म, जन्म दिवस दो अक्टूबर को मनाया जाता है, तो ये सा-, सारी चीज़ें बताएंगे आप लोगों को, ऑडियो के लास्ट तक बने रहिए। अब आइए देखते हैं इनका महात्मा गांधी का ब्रीफ इंट्रोडक्शन। महात्मा गांधी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। इनका जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुजरात के पोरबंदर जिले में हुआ था। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी तथा इनके माता का नाम पुतलीबाई था। भारत एवं भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक प्रमुख राजनैतिक एवं आध्यात्मिक नेता थे। जो गांधी जी थे वो क्या थे? भारत एवं भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक रा-, प्रमुख राजनैतिक एवं आध्यात्मिक नेता थे। सत्याग्रह के माध्यम से अत्याचार के प्रतिकार के अग्रणी नेता थे। उनकी इस अवधारणा की नींव संपूर्ण अहिंसा के सिद्धांत पर रखी गई थी। ये मतलब हम हमेशा अहिंसा के ही सिद्धांत के ही बात करते थे, ये कभी हिंसा की बात नहीं किए थे। उन्हों-, उन्हें दुनिया में आत्म जनता महात्मा गांधी के नाम से जानते थे। आप लोग भी जानते होंगे इनको महात्मा गांधी के नाम से, तो आम जनता भी सारे महात्मा गांधी के नाम से जानती हैं। और देखिए, संस्कृत भाषा में महात्मा अथवा महान आत्मा एक सम्मान सूचक शब्द है, जो महात्मा इनके आगे लगाया गया था, ये महान सूचक शब्द है। गांधी को महात्मा के नाम से सबसे पहले उन्नीस सौ पंद्रह में राजवैद्य जीवराम कालिदास ने संबोधित किया था। और इसके अलावा अनेक मत पड़े हुए हैं, तो आप लोग कोई भी मत, जैसे मत रहता है तो अनेक मत, अनेक लोगों ने अनेक अनेक मत की दिए रहते हैं, तो इनके बारे में भी महात्मा जो लगाया गया था तो इनके बारे में भी अनेक मत दिया गया था। तो आप लोग इसमें इधर का उधर हो सकता है, मतलब अनेक अनेक लोग मत दिए थे तो अनेक मत अपने हिसाब से हो सकता है। उन्हें बापू के नाम से भी जाना जाता था, आप लोग ये भी जानते हैं। सुभाष चंद्र बोस ने छह जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी को रंगून रेडियो से गांधी जी के नाम जारी प्रसारण में उन्हें राष्ट्रपिता कहकर संबोधित करते हुए आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों के लिए आशीर्वाद मांगी थी। यानी कि जो ये सुभाष चंद्र बोस थे, ये सबसे पहले ये क्या बोले थे, इनको राष्ट्रपिता बोले थे। राष्ट्रपिता के नाम से भी जाना जाता है, बापू के नाम से भी जाना जाता है, महात्मा भी लगाया था तो महात्मा गांधी के भी नाम से जाना जाता है। तो इतने नाम इनको मिले थे।
उसके बाद प्रतिवर्ष आप लोग जानते हैं 2 अक्टूबर को उनका जन्म भारत के गांधी जयंती के रूप में और पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के नाम से मनाया जाता है। ठीक है, इनके जन्मदिवस पे अहिंसा के दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। सबसे पहले गांधी जी ने प्रवासी वकील के रूप में दक्षिण अफ्रीका में भारतीय समुदाय के लोगों के नागरिक अधिकारों के लिए संघर्ष हेतु सत्याग्रह करना शुरू किया। अब आपको हम बता रहे हैं जो जब ये बैरिस्टर मतलब वकील की पढ़ाई करके कर लिए थे, उसके बाद ये भारत मतलब देश के लिए और इन उन भारत देश के लोगों के लिए ये क्या क्या काम किए, सराहनीय काम किए थे। मतलब जितना सराहना किया जाए उतना ही कम है। इसलिए आप लोग देखते हैं नोटों पे भी इनके महात्मा गांधी के फ़ोटो आते हैं और बा, बाकी जगह आप लोग देखते हैं हमेशा राष्ट्रपति राष्ट्रपिता कहा गया इनको, ठीक, बापू कहा गया, महात्मा आगे लगाया गया। क्यों लगाया गया ये? क्योंकि ये ऐसे काम ही किए थे, ठीक। तो आदमी वैसे सभी को नाम नहीं दे देता है, उपाधि ऐसे नहीं दी मिलती है, वो ऐसा काम करना पड़ता है तभी मिलता है। तो ये भी मतलब महत्वपूर्ण काम किए थे तभी मिला था। और देखते हैं इनके कार्य मतलब क्या क्या कार्य किए थे। 1915 में उनकी भारत वापसी हुई थी, मतलब भारत 1915 में आए थे। 1921 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बागडोर संभालने के बाद उन्होंने देश भर देश भर में गरीबी से राहत दिलाने, महिलाओं के अधिकार का विस्तार, धार्मिक एवं जातीय एकता का निर्माण व आत्मनिर्भरता के लिए अस्पृश्यता के विरोध में अनेकों कार्यक्रम चलाए। उसमें से आप लोग बहुत कार्यक्रम सुनते हैं, बहुत नहीं सुनते होंगे, लेकिन इसमें से जो इम्पोर्टेंट कार्यक्रम है आपको बता देना है। गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीयों पर लगाए गए कर के विरोध में 1930 में नमक सत्या सत्याग्रह और इसके बाद 1942 में अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन से खासी प्रसिद्धि बनाई। आप लोग सबसे ज़्यादा यही सुनते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक, और नमक सत्याग्रह, ये सबसे ज़्यादा ये प्रसिद्ध हुआ था। उन्होंने साबर साबरमती यानी कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम में अपना जीवन गुजारा और परंपरागत भारतीय पोशाक धोती और सूती से बनी साल पहनी, जिसे स्वयं चरखे पर सूत काट कर हाथ से बनाते थे। आप लोग जानते हैं कि हमेशा कभी फ़ोटो में आप लोग देखे होंगे तो हमेशा वो गांधी जी क्या होते थे, चरखे से कुछ न कुछ बनाते रहते थे और वो चरखे के सामने बैठे रहते थे, यानी कि चरखे से वो काम करते थे, यानी कि अपने लिए जो वस्त्र था वो चरखा से ही बनाते थे और उसी को वो धारण करते थे, यानी कि पहनते थे, और खादी वस्त्र इसीलिए प्रसिद्ध भी हुआ, ठीक। अब 30 जनवरी 1948 को गांधी जी गांधी की उस नाथूराम गोडसे द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई। आप लोग जानते हैं गांधी जी तो खुद से मरे नहीं थे, उनको मारकर हत्या किया गया था, उनको गोली मारा गया था। ये कौन मारा था? नाथूराम गोडसे।
उनकी हत्या कर दी थी, लेकिन इनको भी तो कुछ फांसी मतलब दिया गया था। कब दिया गया था ये देखते हैं। जब वे नई दिल्ली के बिरला भवन के मैदान में रात चहलकदमी कर रहे थे, यानी कि गांधी जी चहलकदमी कर रहे थे, उसी समय नाथूराम गोडसे ने इनको मार दिया। क्यों मारा? जिनके कट्टरपंथी हिंदू महासभा के साथ संबंध थे, जिसने गांधी को पाकिस्तान को भुगतान करने के मुद्दे को लेकर भारत को कमज़ोर बनाने के लिए जिम्मेदार ठहराया था। मतलब वो ऐसे नहीं मारे थे, कुछ पाकिस्तान को लेके बात हो गई थी, तभी वो नाथूराम गोडसे ने उन पर गोली चला दी थी। गोडसे और उनके सह षड्यंत्रकारी नारायण नारायण आल्टे को बाद में केस चलाकर सज़ा दी गई। सज़ा किसकी हुई थी? मौत की सज़ा हुई थी, ठीक है, फांसी की सज़ा हुई थी। 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को उन्हें फांसी दे दी गई। राजघाट नई दिल्ली, जैसे गांधी जी इनको तो मतलब फांसी दे दिया गया गोडसे को और उनके सहकर्मी को, लेकिन गांधी जी थे, गांधी जी को क्या हुआ था, मतलब उनके जो राज राजघाट नई दिल्ली है, नई दिल्ली में राजघाट एक स्थान है, में गांधी जी के स्मारक पर देवनागरी में हे राम लिखा हुआ है। जैसे गांधी जी ने लास्ट में जब मरने के समय वह मरने के समय वह क्या मतलब कुछ शब्द निकाले थे उस पर जिससे विवाद हो गया था। तो इनका मतलब जो हम लोगों का बना स्मारक बना हुआ है वो कहाँ पे है? नई दिल्ली में है, राजघाट में है। तो यहाँ तक आप लोग समझ गए मतलब इनकी मृत्यु कैसे हुई, क्यों कौन कौन से इम्पोर्टेंट काम किए थे और इनकी जीवनी, इसके बारे में आप लोग डिटेल से समझ गए। तो आज के ऑडियो में बस इतना ही रहेगा। अगर ये ऑडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं कि आप लोगों को और किससे रिलेटेड जीवनी चाहिए या किसी और इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में चाहिए, तो ऑडियो आप लोगों के सामने बनकर मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर अच्छा हुआ लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।